How to delete Facebook app permanently. Yes, I mean आप अपने Facebook के अकाउंट को परमानेंटली बेसिस पे डिलीट किस तरीके से कर सकते हैं। वेल, ये जो प्रोसेस है, जो मेथड है, आपको तभी अप्लाई करना है जब आप एक्चुअल में, रियल में अपना Facebook का अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं। बिकॉज एक बार अगर आपका Facebook का अकाउंट डिलीट हो गया, देन इसके बाद आप फिर से उस अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाएंगे, बिकॉज ये पॉसिबल ही नहीं है। यस, तो यहाँ पर मोस्ट प्रॉब्लली जो टॉपिक है मैं स्पेशली फॉर बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ, जो स्टिल 2020 में फर्स्ट टाइम Facebook ऐप को यूज़ कर रहे हैं, उसमें अकाउंट क्रिएट कर दिया है, उसके बाद वैसे यूज़ करना बंद कर, कर दिया है और उस Facebook के अकाउंट को वो डिलीट करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें एग्जैक्टली प्रोसेस नहीं पता होता है कि किस तरीके से अपने Facebook के अकाउंट को डिलीट करना है। So in that case you can just continue with this video. तो इसके लिए आप चाहे तो Facebook के वेबसाइट पर जाके आप लॉन्ग प्रोसेस भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप शॉर्टकट वे में इस प्रोसेस को कंप्लीट करना चाहते हैं और अपने Facebook के अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो आप Facebook के ऐप का भी यूज़ कर सकते हैं। That's it. तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने Facebook के ऐप में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद आपको इस थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करना है। देन स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा setting and privacy, as you can see, just click on that और उसके बाद इस सेटिंग्स वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डायरेक्टली स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पर ऑप्शन आपको मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का। Just click on that. उसके बाद यहाँ पर आपको जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन आता है, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो अगर आप टेम्परेरी बेसिस के लिए अपना Facebook अकाउंट डीएक्टिवेट करना चाहते हैं कुछ मंथ्स के लिए, तो ऐसे में आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। या तो लेकिन अगर आप Facebook के अकाउंट को परमानेंटली बेसिस पे ही डिलीट करना चाहते हो और आप इस अकाउंट को यूज़ ही नहीं करना चाहते हो, तो ऐसे में आपको ये सेकेंड वाला ऑप्शन चूज़ करना है और उसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर रीज़न चूज़ करना है कि आप क्यों अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं और उसके बाद इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर अगर आप अपने मैसेंजर को कंटिन्यू रखना चाहते हैं सेम अकाउंट में, तो आपको अगर आप मैसेंजर को भी डिलीट करना चाहते हैं तो आपको डीएक्टिवेट वाले अकाउंट पे क्लिक करना है, जिससे कि मैसेंजर भी आपका डीएक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप अपने इस Facebook अकाउंट के जितने भी सारे पोस्ट है, जितने भी सारी इन्फॉर्मेशन है, अगर आप उसको सेव रखना चाहते हैं, चैट को भी अगर आप सेव रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको डाउनलोड इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आप चाहे तो अपने आपकी सारे के सारे जो Facebook की इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और उसके बाद आपको डायरेक्टली डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देना है।
अब उसके बाद ये एकदम लास्ट का पेज है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको डायरेक्टली अपना Facebook का पासवर्ड डाल देना है एज ए सिक्योरिटी बेसिस पे, और उसके बाद आपका जो Facebook का अकाउंट है वो परमानेंटली बेसिस पे डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर इस प्रोसेस को मैं आगे कंटिन्यू इसलिए नहीं कर रहा हूँ बिकॉज जो है मेरा ये मेरा परमानेंट अकाउंट है, इसे मैं यूज़ करता हूँ, तो इसलिए इसे मैं डिलीट नहीं कर सकता। बट आपके केसेस में यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है, कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो आपका Facebook का अकाउंट है वो थर्टी डेज़ के डीएक्टिवेशन प्रोसेस में चले जाएगा। आई मीन थर्टी डेज़ का टाइम आपको इसलिए मिलता है बिकॉज अगर विद इन थर्टी डेज़ आपका माइंड चेंज हो गया और आप फिर से अपने Facebook अकाउंट को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप लॉगिन करके एक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने Facebook अकाउंट को फिर से एक्टिवेट कर सकते हो। बिकॉज आफ्टर थर्टी डेज़ के डीएक्टिवेशन प्रोसेस के बाद आपका जो Facebook अकाउंट है वो परमानेंटली बेसिस पे डिलीट हो जाएगा। दैट्स इट. तो इसी तरीके से सिंपल मेथड को अप्लाई करना है और जो अपना Facebook अकाउंट है उसे परमानेंटली बेसिस पे डिलीट करना है। So this will help you in 2020 and in future as well. I hope you like this information.